Farida Jalal Hindi cinema की सबसे स्वीट मां। 50 साल से हिंदी सिनेमा में एक्टिव फरीदा जलाल सिनेमा के हर शौकीन की पसंदीदा एक्ट्रेस हैं। बतौर हीरोइन अपना फिल्मी करियर शुरू करने वाली फरीदा जलाल ने बहन और मां के रोल भी बखूबी निभाए हैं। लगभग हर बड़े फिल्म स्टार के साथ इन्होंने सिल्वर स्क्रीन को शेयर किया है। कई बड़े और नामी प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स इन पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं। फिल्में हो या छोटा पर्दा, इन्होंने हर जगह अपने टैलेंट का डंका बजाया है। Kissa TV लेकर आया है the one and only Farida Jalal की बायोग्राफी। फरीदा जलाल के फिल्मों में आने से लेकर उनके फिल्मी सफर और उनकी निजी जिंदगी तक आज बहुत कुछ हम उनके बारे में जानेंगे। फरीदा जलाल का जन्म 14 मार्च 1949 को दिल्ली में हुआ था। ये महज 2 साल की थी जब इनके माता पिता का तलाक हो गया और इनके व इनके भाई की कस्टडी के लिए इनके माता पिता कोर्ट तक पहुंच गए थे। कोर्ट ने फैसला दिया कि बच्चों को फिलहाल बोर्डिंग स्कूल भेजा जाएगा और जब उनकी पढ़ाई खत्म हो जाए तो उन्हें उनकी मां के हवाले कर दिया जाएगा। कोर्ट के फैसले के मुताबिक फरीदा और उनके भाई खालिद को पंचगनी स्थित सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल भेज दिया गया। फरीदा की शुरुआती पढ़ाई लिखाई वहीं से हुई। छोटी उम्र से ही फरीदा को फिल्में अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगी थी। स्कूल के दिनों में ये डांस भी खूब किया करती थी। यहाँ ये बताना भी बेहद जरूरी है कि फरीदा जलाल का असली नाम फरीदा शमी है। फिल्मों के लिए इनका नाम फरीदा जलाल रखा गया था। वहीं मशहूर एक्ट्रेस शशिकला की बेटी शैलजा स्कूल में इनकी क्लासमेट थी और साथ ही इनकी गहरी दोस्त भी थी। फरीदा जब स्कूल में ही थी तो अक्सर नाटकों में इन्हें छोटे मोटे किरदार दे दिए जाते थे। इस तरह डांस के साथ साथ स्कूली दिनों में ही ये कहीं ना कहीं एक्टिंग से भी जुड़ गई थी। इसी दौरान मुंबई में एक टैलेंट हंट कॉन्टेस्ट का आयोजन किया गया। फरीदा जलाल ने भी इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया। इसी कॉन्टेस्ट में राजेश खन्ना, विनोद मेहरा और सुभाष घई जैसे लोगों ने भी हिस्सा लिया था, जो उस जमाने में फिल्म इंडस्ट्री में एकदम नए थे। फरीदा ने कभी भी एक्टिंग की कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली थी, लेकिन फिर भी वो इस टैलेंट कॉन्टेस्ट की फीमेल विनर थी, जबकि राजेश खन्ना मेल विनर थे। उस टैलेंट हंट के बारे में एक इंटरव्यू में बात करते हुए फरीदा जलाल ने कहा था कि फिल्म इंडस्ट्री के 12 नामी डायरेक्टर्स उस टैलेंट हंट के जज थे। जब फरीदा को इंटरव्यू के लिए उन 12 जजों के पैनल के सामने बिठाया गया तो वो काफी नर्वस थी। जजों के पैनल ने फरीदा से पूछा कि क्या उन्होंने कभी किसी नाटक में काम किया है, तो फरीदा ने जवाब दिया कि उन्होंने अली बाबा 40 चोर नाटक में काम किया था।
इस पर जजों का पैनल काफी खुश हुआ। जजों ने फरीदा से पूछा कि क्या उन्होंने अली बाबा 40 चोर में मर्जीना का रोल निभाया था। तब फरीदा ने बताया कि उन्होंने मर्जीना का रोल नहीं किया था, बल्कि वो तो 40 चोरों में से एक बनी थी। इस पर पैनल के सभी 12 जज ठहाके मारकर जोर जोर से हंस पड़े। जजों को फरीदा की मासूमियत बेहद पसंद आई। जिस टैलेंट हंट प्रोडक्शन में फरीदा ने हिस्सा लिया था, उसके जजों के पैनल में ए सलाम नाम के डायरेक्टर भी शामिल थे। उस इंटरव्यू में ए सलाम फरीदा से काफी प्रभावित हुए। ए सलाम ने फरीदा को अपनी फिल्म तकदीर के लिए साइन कर लिया। राजश्री बैनर तले बन रही इस फिल्म की खासियत थी कि इससे कई उन सितारों ने अपने करियर की शुरुआत की थी जो आगे चलकर फिल्म इंडस्ट्री में बड़ा नाम बने। ये केवल फरीदा जलाल की ही पहली फिल्म नहीं थी, बल्कि दिग्गज बॉलीवुड कॉमेडियन दिनेश हिंगू की भी यही पहली फिल्म थी। हालांकि इस फिल्म में दिनेश हिंगू कॉमेडियन नहीं बल्कि विलेन बने थे। महान डायरेक्टर सुभाष घई भी पहली दफा इसी फिल्म में एक्टिंग करते हुए नजर आए थे। इसके अलावा जलाल आगा ने भी एज एन अडल्ट पहली दफा इसी फिल्म में काम किया था। इससे पहले जलाल आगा मुगल आजम फिल्म में नन्हे सलीम का किरदार निभा चुके थे। तकदीर बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक प्रदर्शन करने में कामयाब रही। फरीदा की मासूमियत सिनेमा के शौकीनों को बेहद पसंद आई। इस फिल्म के बाद से ही डायरेक्टर ए सलाम को फरीदा जलाल अपना गुरु मानने लगी थी। तकदीर के बाद फरीदा जलाल ने बहारों की मंजिल और महल जैसी बड़े बजट की फिल्मों में भी काम किया था। फिर साल 1969 में फरीदा जलाल राजेश खन्ना के अपोजिट आराधना में नजर आई। इस फिल्म में राजेश खन्ना के साथ फरीदा की रोमांटिक केमिस्ट्री दर्शकों को खूब पसंद आई। इस फिल्म के गीत बागों में बहार है को बहुत पसंद किया गया था। इस गीत के साथ एक बड़ा ही रोचक किस्सा जुड़ा है। दरअसल इस फिल्म की शूटिंग के दौरान फरीदा महज 17-18 साल की एक युवा लड़की थी। इससे पहले अपनी किसी फिल्म में उन्होंने हीरो के साथ इस तरह से रोमांस नहीं किया था। राजेश खन्ना से नजरें मिलाने में फरीदा को बड़ी शर्म आ रही थी। गाने की जब शूटिंग शुरू हुई तो फरीदा ने एक भी दफा राजेश खन्ना की नजरों में नजरें मिलाकर नहीं देखा। पहले तो फिल्म के डायरेक्टर को लगा कि फरीदा अपना काम सही से नहीं कर रही हैं और उन्हें फिर से ये गाना शूट करना पड़ेगा, लेकिन शूटिंग पूरी होने के बाद जब डायरेक्टर ने रील को देखा तो फरीदा का शर्माना उन्हें बड़ा पसंद आया। उन्होंने फैसला किया कि ये गाना ऐसे ही जाएगा। खूबसूरत और मासूम से दिखने वाली फरीदा जलाल आखिर फिल्मों में हीरोइन बनने की जगह हीरो या हीरोइन की बहन कैसे बनने लगी, ये सवाल भी आपके जहन में कभी ना कभी उठा होगा। तो हुआ कुछ यूं था कि आराधना के बाद फरीदा की अगली फिल्म थी पुरस्कार, जो कि एक एक्शन फिल्म थी। फिल्म में फरीदा लीड हीरोइन थी और उनके हीरो थे जॉय मुखर्जी, जो उस समय फिल्म इंडस्ट्री का बड़ा नाम थे, मगर ये फिल्म फ्लॉप हो गई। इसके बाद आई फिल्म नया रास्ता में फरीदा जलाल के रोल को कुछ खास नोटिस नहीं किया गया। इसी दौरान फरीदा को फिल्म गोपी का ऑफर आया, जिसमें लीड एक्टर दिलीप कुमार थे, जो कि उन दिनों अपने करियर की पीक पर थे। फिल्म इंडस्ट्री की हर हीरोइन कम से कम एक फिल्म दिलीप कुमार के साथ उनकी हीरोइन के रूप में करना चाहती थी, मगर फरीदा को गोपी में दिलीप कुमार की बहन के रोल का ऑफर दिया गया था। दिलीप कुमार की जबरदस्त फैन रही फरीदा जलाल ने गोपी में उनकी बहन का रोल स्वीकार कर लिया। किसी ने फरीदा से कहा कि करियर की शुरुआत में दिलीप कुमार जैसे बड़े स्टार की बहन बनने का तुम्हारा ये फैसला भारी पड़ सकता है। इस पर फरीदा ने जवाब दिया, ग्रेटेस्ट दिलीप कुमार की किसी फिल्म की शूटिंग के दौरान अगर मुझे उनके आसपास रहकर उन्हें ऑब्जर्व करने का मौका मिलेगा तो मैं वो भी नहीं छोड़ूंगी। यहाँ तो मुझे उनके साथ काम करने का मौका मिल रहा है, इसे भला मैं कैसे छोड़ सकती हूँ। जिस इंसान ने फरीदा को वो सलाह दी थी उसका अंदेशा सही साबित हुआ। फरीदा के पास फिल्मों में हीरो की बहन बनने के रोल्स ही आने लगे। 1971 में रिलीज हुई फिल्म पारस में फरीदा जलाल ने संजीव कुमार साहब की बहन का रोल निभाया और इस रोल के लिए फरीदा को उनका पहला फिल्मफेयर अवार्ड दिया गया था। यह अवार्ड था Filmfare best supporting actress. Dilip Kumar की बहन बनने के अपने फैसले पर फरीदा को कभी मलाल नहीं रहा। उल्टे वो कहती हैं कि उनका वो फैसला एकदम सही था, क्योंकि इससे फिल्म में उनके पास हीरोइन से ज्यादा काम होता था। हीरोइन फिल्मों में केवल गाने गाते रह जाती है, जबकि उनके पास फिल्म के एक से बढ़कर एक ड्रामेटिक सीन्स आ जाते थे। फरीदा की ये बातें उस वक्त और भी ज्यादा सही साबित हुई जब फिल्म मजबूर में ये अमिताभ बच्चन की बहन बनी और फिल्म में उनकी शानदार एक्टिंग के लिए उन्हें उनके करियर का दूसरा Filmfare best supporting actress का अवार्ड मिला। 70 के दशक के आखिरी सालों में जब बॉलीवुड में मल्टी स्टारर फिल्में ज्यादा बनाई जाने लगी तो फरीदा जलाल जैसी कैरेक्टर आर्टिस्ट के लिए ये एक तगड़ी चुनौती बन गई। फरीदा ने अमर प्रेम, बुनियाद, रिवाज, प्यार की कहानी और हीरा जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन इनमें से किसी भी फिल्म में इनका रोल बहुत ज्यादा मजबूत नहीं था। हालांकि ऋषि कपूर की डेब्यू फिल्म बॉबी में जरूर इनका किरदार चैलेंजिंग था, लेकिन इससे भी फरीदा को कोई खास फायदा नहीं मिल पाया था। धीरे धीरे फरीदा को फिल्मों में काम मिलना बंद होने लगा। जिन फिल्मों के ऑफर्स फरीदा को मिल भी रहे थे वो उतने खास नहीं थे कि फरीदा उन्हें साइन कर सकें।
लेकिन फिर साल 1974 में आई फिल्म जीवन रेखा। इस फिल्म में फरीदा हीरोइन थी और उनके हीरो थे तबरेज बरमावर, जो कि कुछ धार्मिक फिल्मों में काम कर चुके थे। जीवन रेखा की शूटिंग के दौरान तबरेज और फरीदा एक दूसरे को पसंद करने लगे। लगभग 3 साल एक दूसरे को डेट करने के बाद आखिरकार साल 1978 की नवंबर में फरीदा ने तबरेज से शादी कर ली। लेकिन इसके बाद तो मानो फरीदा के पास फिल्मों के ऑफर्स का अकाल ही पड़ गया। उनके पास इक्का दुक्का ऑफर्स आते और कमजोर किरदारों के चलते फरीदा उन्हें भी मना कर देती थी। आखिरकार फरीदा ने अपने पति तबरेज के साथ बेंगलोर शिफ्ट होने का फैसला कर लिया। बेंगलोर में फरीदा के पति तबरेज ने अपना डिटर्जेंट और साबुन फैक्ट्री का बिजनेस शुरू किया। फरीदा को एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम यासीन रखा गया। पति के साथ फरीदा ने बेंगलोर में 8 साल का वक्त गुजार दिया। हालांकि इस वक्त तक फरीदा फिल्मों में तो नहीं, लेकिन टीवी पर जरूर काम करने लगी थी। दरअसल उस दौर में बनने वाले घर जमाई और सारा जहां हमारा नाम के टीवी शोज की शूटिंग बेंगलोर में ही हुई थी। फिल्म नगरी मुंबई में जब यह खबर पहुंची कि फरीदा फिर से एक्टिंग करने लगी हैं तो उनके पास फिर से फिल्मों के ऑफर्स आने लगे। फिर एक दिन प्रोड्यूसर SS Oberoi अचानक ही बेंगलोर में फरीदा के घर पहुंच गए और उन्होंने फरीदा को अपने शो देख भाई देख में काम करने का ऑफर दिया। फरीदा को ये रोल कुछ अलग लग रहा था, सो उन्होंने अपने पति से इस बारे में बात की। आखिरकार फरीदा देख भाई देख शो में काम करने मुंबई आ गई। देख भाई देख शो को काफी पसंद किया गया। शो का हर किरदार दर्शकों के दिलों में उतर गया। फरीदा को भी शो में दर्शकों ने बेहद पसंद किया। कुछ लोगों को लगने लगा कि फरीदा अब फिल्मों में भी वापसी कर लेंगी, मगर हकीकत ये थी कि फरीदा का ऐसा कोई भी इरादा नहीं था और अगर राज कपूर साहब ना होते तो फरीदा जलाल शायद कभी फिल्मों में दोबारा वापसी करती भी नहीं। राज कपूर ने फिल्मों में फरीदा की वापसी कैसे कराई, ये जानने के लिए हमें वक्त में थोड़ा पीछे की तरफ जाना होगा। ये बात फिल्म बॉबी की शूटिंग के दौरान की है। फिल्म की शूटिंग के आखिरी दिन जब अपना काम खत्म करके फरीदा वापस जा रही थी तो उन्होंने राज कपूर को गुड बाय कहा। इस पर राज कपूर ने फरीदा से कहा कि तुम तो राज कपूर प्रोडक्शन की परमानेंट मेंबर बन चुकी हो, हम जो भी फिल्म बनाएंगे तुम उसका हिस्सा जरूर बनोगी, इसीलिए तुम्हारी हमारी कोई गुड बाय नहीं होगी। फिर राज कपूर साहब ने जब अपने ड्रीम प्रोजेक्ट हिना पर काम करना शुरू किया तो उन्होंने फरीदा के भाई खालिद के पास मैसेज भिजवाया कि फरीदा जल्द से जल्द राज कपूर से मिले। चूंकि फरीदा उन दिनों मुंबई में ही थी तो वो जाकर राज कपूर से मिली। राज कपूर ने उन्हें हिना फिल्म की कहानी सुनाई और उनके रोल के बारे में उन्हें बताया। फरीदा को अपना रोल पसंद आया। फरीदा ने ये सोचकर राज कपूर का ऑफर स्वीकार कर लिया कि हिना उनके करियर की आखिरी फिल्म होगी और इसके बाद वो सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली पर ध्यान देंगी।
हिना रिलीज हुई और बड़ी हिट साबित हुई। फरीदा जलाल की एक्टिंग ने भी लोगों का दिल जीत लिया। हिना सफल हुई तो कपूर खानदान ने हिना की सफलता का जश्न मनाया और जश्न मनाने के लिए ताज होटल में एक पार्टी रखी गई। उस पार्टी में फिल्म इंडस्ट्री की बड़ी बड़ी हस्तियां शिरकत करने पहुंची थी। इनमें ज्यादातर वो लोग थे जो फरीदा जलाल से मिलने और उन्हें अपनी अगली फिल्म में लेने की उम्मीद से गए थे। दरअसल यही वो वक्त था जब फरीदा जलाल फिल्मों में हीरोइन या बहन के रोल से हटकर माँ या दादी के रोल में फिट होने लगी थी। कहना चाहिए कि हिना के बाद से ही फरीदा जलाल की दूसरी पारी शुरू हुई थी। 90 का दशक वो दशक था जब फरीदा जलाल फिल्मों में माँ या दादी के रोल ही निभाने लगी थी। इस दौरान उन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्मों में काम किया। गर्दिश, लाडला, क्रांतिवीर, DDLJ, राजा हिंदुस्तानी, जुदाई, जिद्दी, दिल तो पागल है, कुछ कुछ होता है, सोल्जर, कहो ना प्यार है और क्या कहना, ये कुछ वो फिल्में हैं जो इनकी सेकंड इनिंग की माइलस्टोन फिल्में मानी जाती हैं। आखिरी दफा फरीदा जलाल नजर आई थी फिल्म जवानी जाने मन में और इस फिल्म में ये दादी माँ के रोल में दिखी थी। और केवल फिल्में ही नहीं, फरीदा जलाल ने टीवी पर भी खूब काम किया है। टीवी पर भी ये सालों से एक्टिव रही हैं। The great Maratha, जुनून, शरारत, बालिका वधू, ये कुछ वो टीवी सीरियल्स हैं जिनमें फरीदा जलाल ने दमदार अभिनय किया। खास तौर पर शरारत में इनकी कॉमेडी बेहद पसंद की गई थी। यशराज फिल्म्स की शॉर्ट फिल्म लव शॉट्स में भी ये कुलभूषण खरबंदा के अपोजिट नजर आई थी। इसके अलावा मेहरम और परछाई नाम की वेब सीरीज में भी इन्होंने काम किया है। फरीदा की उम्र अब 72 साल हो चुकी है। उम्र के इस पड़ाव पर अब वो बेहद कम एक्टिंग प्रोजेक्ट्स में काम कर रही हैं, लेकिन लोगों के बीच फरीदा का चार्म आज भी बरकरार है। हीरोइन के तौर पर अपना फिल्मी सफर शुरू करने वाली फरीदा जलाल मां, बहन और दादी के किरदारों में भारतीय सिने प्रेमियों के दिलों में गहराई तक उतर गई हैं। सिनेमा के शौकीन फरीदा जलाल को बेहद प्यार करते हैं और उन्हें हमेशा फिल्मों में देखते रहना चाहते हैं। Kissa TV ईश्वर से प्रार्थना करता है कि फरीदा जलाल हमेशा सेहतमंद रहें और बीच बीच में अपनी एक्टिंग से दर्शकों का मनोरंजन करती रहें। फिल्म इंडस्ट्री में फरीदा जलाल के योगदान के लिए Kissa TV उन्हें सैल्यूट करता है। जय हिंद।